हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज मैं गाजर का बर्फ़ी का recipe लेकर आई हूँ, जो कि ये बहुत आसान है बनाना और बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी बनता है ये। तो अगर आप गाजर का हलवा खा के बोर हो गए हैं तो चलिए इसे बनाते हैं। तो देखिए, यहाँ मैं एक के जी गाजर ली हूँ, जिसे कि मैं घीस ली हूँ, और ये है 500 ग्राम चीनी, और एक बॉल है ये सूजी, दूध एक गिलास, और ये है वनस्पति घी, जो कि ये कटोरी है, छोटा सा कटोरी से। तो देखिए, इधर गैस ऑन करके कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं और ये गर्म हो गया है। तो अब इसमें जो सूजी है उसे हम भून लेंगे। तो इसे सूखा ही भूनेंगे और दो तीन मिनट तक इसे भून लेते हैं और इसे निकाल लेंगे। इसका कोई कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्का इसको गर्म कर लेते हैं सूजी को और इसे निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हो गया है, ये गर्म हो गया है और ये हो गया है। तो बस अब इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में और फिर से उसी कढ़ाई को मैं चढ़ा देती हूँ। और ये जो घी था, वनस्पति घी, इसे हम डाल देते हैं। तो पूरा ये भर कटोरी डालेंगे हम। आप चाहें तो रिफाइंड से भी बना सकते हैं या फिर आपके पास घी है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको वनस्पति घी से बनाना बता रही हूँ। तो बस अब ये गर्म हो गया है और जो गाजर को मैं घीस के रखी थी उसे डाल देते हैं और इसे पाँच मिनट तक भून लेंगे ताकि ये थोड़ा नरम हो जाए और इसमें जो गाजर का स्मेल है, कच्चापन है, वो थोड़ा दूर हो जाए। तो देखिए ये सॉफ्ट हो गया है और ये भुन गया है। तो बस अब इसमें जो दूध रखे थे उसे डाल देंगे। एक गिलास जो दूध था तो उसे डाल के और चला के इसे पाँच मिनट तक और पका लेंगे हम इसे। और इसमें पानी वगैरह नहीं इस्तेमाल करना है, बस दूध से ही ये पक जाएगा आराम से। तो देखिए ये मैं जो दूध था उसे मैं डाल रही हूँ और बस इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें ढक्कन को लगा देंगे और पाँच मिनट तक और पकने देंगे। तो क्या है ना, एक ही चीज़ खा खा के इंसान बोर हो जाता है, तो कुछ अलग ट्राई करना चाहिए। तो मैं वही सोची हूँ कि आज मैं गाजर का हलवा बना बना के तो मैं आप लोग को दिखाई हूँ, मैं डाली हूँ यूट्यूब पे, तो इसलिए मैं इसका आज बर्फ़ी बना रही हूँ। तो यहाँ पे ये पाँच मिनट हो गया है और आप देख रहे होंगे ये कितना सॉफ्ट और नरम हो गया है। ये काफ़ी हद तक गल गया है, पक गया है ये। तो इसे खुला में भून लेंगे दो तीन मिनट और। तो आप लोग देख रहे होंगे दूध भी पूरा सूख गया है।
तो बस अब ये हो गया है। आप लोग को मैं दिखाती हूँ साइड करके कि ये दूध पूरा सूख गया है। देखिए ये पूरा दूध सूख गया है। तो जो चीनी रखा हुआ था तो ये काफ़ी हद तक भुन गया है। तो जब गाजर आपका अच्छी तरह से पक जाए, भुन जाए, उसके बाद ही आप चीनी डालें, नहीं तो फिर आपका गाजर वो गलने नहीं देगा चीनी मीठा, इस वजह से। तो जो चीनी था उसे हम डाल दिए हैं और इसको बस अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे ढक देंगे ताकि चीनी जो अपना पानी छोड़ दे, गाजर और चीनी दोनों मिक्स होके पूरा अच्छी तरह से पिघल जाए। उसके बाद आगे का प्रोसेस करते हैं हम। तो बस इसे अब अच्छी तरह से चला लिए हैं और ढक्कन लगा के इसे दो मिनट तक और पकने देते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये हो गया है दो मिनट और देखिए कितना पानी छोड़ा है ये गाजर और चीनी दोनों। तो बस अब जो भून के रखे थे हम सूजी रवा, उसे हम इस वक्त में डाल देंगे। तो बस ये जो चीनी का जो पानी है ना, बस इसी में पक जाएगा ये रवा। अलग से इसमें पानी या दूध देने का ज़रूरी नहीं है हमें। तो बस डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक के पाँच मिनट तक पका लेंगे ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए और पक जाए। और जो भी ये है चीनी चाशनी तो वो अपने अंदर पूरा ये सोख लें और ये पक भी जाए अच्छी तरह से इस वजह से। तो अब इसको मिक्स कर लिए हैं और इसे ढक देते हैं। अब कुछ देर और पका लेते हैं इसे। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा ये पूरा पक गया है। और जो भी चाशनी था वो अपने अंदर सूजी सोख लिया है और ये पूरा घट हो गया है अच्छी तरह से और सूजी भी पक गया है। तो इस वक्त में डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर, इसका फ्लेवर के लिए अच्छा टेस्ट आएगा इस वजह से। तो यहाँ आधा चम्मच मैं डाली हूँ इलायची पाउडर और कुछ ड्राई फ्रूट है जो कि मैं नारियल घीस के रखी थी और काजू है और बादाम है। तो बस सभी को इसमें डाल के और मिक्स कर लेते हैं। तो आप चाहें तो इस वक्त में खोआ भी डाल सकते हैं अगर आपके पास है तो। खोआ डाल के और ये जो ड्राई फ्रूट है उसे डाल के हम मिक्स कर लेंगे। तो ये लगभग पक ही गया है। तो बस सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप देख रहे होंगे ये पेन छोड़ने लगा है कढ़ाई, तो ये पूरा अच्छी तरह जमने का फॉर्म में आ गया है। अब इसे हम जमाएँगे और काटेंगे तो अच्छी तरह से ये सेट हो जाएगा। आप देख रहे होंगे। तो बस अब ये तैयार हो गया है और बस इसे जमाने के लिए मैं प्लेट ली हूँ, दो प्लेट तो उसे थोड़ा तेल से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहे तो केक टिन में भी इसे जमा सकते हैं। तो ये देखिए हो गया है। और इसे ढक देते हैं जब तक इधर हम प्लेट को तेल से ग्रीस करते हैं, तब तक जो भी थोड़ा बहुत हल्का बचा होगा वो पक जाए अच्छी तरह से। और बस हल्का तेल लेके इसको हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और बस अब गैस को बंद कर देते हैं और बस इसमें जो हलवा है उसे डाल के और इसे जमा लेते हैं। तो देखिए अब चम्मच से इसे निकाल लेते हैं प्लेट में। तो बड़ा बर्तन है तो एक ही में डालें आप। तो ये छोटा मेरा छोटा प्लेट था इसलिए मैं दो प्लेट ली हूँ और थोड़ा मोटा ही बनाएँगे इसलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा लेते हैं और एक में थोड़ा कम हो जाता है तो थोड़ा सा उसमें डाल के उसको जमा लेते हैं, थोड़ा इसमें जमा लेते हैं। और आप देख रहे होंगे कि कितना इसके अंदर शाइनिंग है और कितना अच्छा लग रहा है। आपको पता भी नहीं चल रहा है, कोई इस तरह देखेगा ना तो पता ही नहीं चलेगा कि ये गाजर का बर्फ़ी है। और टेस्टी तो पूछिए मत, इतना टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। तो आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट कीजिएगा कि आप लोग का ये मेरा recipe कैसा लगा, या फिर आप बनाएँ तो आपको कैसा लगा ये गाजर का बर्फ़ी। हलवा तो हमेशा आदमी बना के खाता है हर सीज़न में, तो आप इस तरह करके थोड़ा ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं एक प्लेट को चिकना कर ली हूँ और देख रहे होंगे कितना अच्छा दिख रहा है। तो ये मैं थोड़ा सा पिस्ता को काट के रखी थी, बस ऊपर से इसमें डाल देते हैं अच्छा गार्निशिंग के लिए और इसे दबा देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए, चिपक जाए इसके अंदर। तो बस इस तरह करके सजाएंगे और इसे दबा देंगे हाथों से। तो थोड़ा सा काजू भी डाल दे रहे हैं ताकि अच्छा लुक आए, देखने में अच्छा लगे ये। और कितना अच्छा लाइट है ये मेरा बर्फ़ी में।
और देखने में कितना अच्छा खूबसूरत लग रहा है। तो बस इसे हम आधा घंटे के लिए छोड़ दे रहे हैं। अभी ठंड के मौसम है तो बहुत जल्दी जम जाता है। आप कुछ भी इस तरह का चीज़ बनाएँ, सेट बहुत जल्दी सेट हो जाता है। तो इसे आधे घंटे के लिए हम रख देते हैं। बाहर में ही फ्रिज में रखने का ज़रूरी नहीं है, जम जाएगा ही आधे घंटे में। तो उसके बाद इसका कटिंग कर लेंगे। देख रहे हैं कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका, देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। उतना खाने में भी टेस्टी और अच्छा लगता है, ये बहुत अच्छा लगता है। तो देख रहे होंगे आधा घंटा हो गया है और इसे अब हम काट लेंगे चाकू से। तो इसे बर्फ़ी का शेप देंगे, थोड़ा सा लंबा लंबा काटेंगे बर्फ़ी जैसा। बस अब ये हो गया है और इसे हम निकाल के दिखा रहे हैं कि कितना अच्छा ये निकल रहा है और कितना अच्छा इसका शेप आया है। तो इसे एक करछी से निकाल रहे हैं ताकि ये अच्छी तरह से निकले, टूटे नहीं। बहुत अच्छा सेट हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है ये। तो आप देख रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है और अच्छा शेप आया, थोड़ा सा मोटा मोटा ही बना है। तो बस इसको अलग प्लेट में निकाल लेते हैं, गार्निशिंग कर लेते हैं। तो अगर आप लोग का मेरा ये गाजर से बर्फ़ी बनाने का recipe अच्छा लगा तो आप लोग लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। और जो नए दोस्त मेरे चैनल पे आते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से दबाएँ ताकि आगे जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले और आप देखें। और मेरे चैनल के बारे में अपने दोस्तों से, दोस्तों को बताएं और बोलें वो सब्सक्राइब करें और देखें, क्योंकि आप लोग का सपोर्ट और सहयोग का बहुत ज़रूरी है। तो देख रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है ना, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये गाजर का बर्फ़ी है या फिर ये बेसन का बर्फ़ी है। लुक तो उसी तरह का है, तो अच्छा लग रहा है। तो आप लोग ट्राई कीजिएगा।